हम कार्मिक प्रशासन के अंतर्गत प्रशिक्षण का अध्ययन कर रहे थे। कल हमने कार्मिक प्रशासन के प्रशिक्षण का अर्थ और उसके उद्देश्य को देखा था। आज हम कार्मिक प्रशासन के जो प्रकार हैं उनको देखेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं अपने आज के वीडियो को। तो प्रशिक्षण के जो प्रकार हैं वो बहुत सारे प्रकार हैं और प्रशिक्षण कई प्रकार के हो सकते हैं। उनमें से प्रशिक्षण के कुछ जो प्रमुख प्रकार हैं उनको हम इस हिसाब से देखेंगे। पहले नियमबद्धता के आधार पर। नियमबद्धता के आधार पर प्रशिक्षण दो प्रकार का होता है। उसमें पहला अनौपचारिक प्रशिक्षण होता है और दूसरा औपचारिक प्रशिक्षण होता है। अनौपचारिक प्रशिक्षण एक ऐसा प्रशिक्षण है जो बिना किसी नियम, कानून या संगठनात्मक लक्ष्यों के दिया जाता है। यह प्रशिक्षण अनुभव पर आधारित होता है। इसमें व्यक्ति जब काम करता है तो वह क्रमशः अपने आप सीखता चला जाता है। यह प्रशिक्षण की परंपरागत प्रक्रिया है जिसका मूल मंत्र है गलती करो और सीखो। इसको आप ध्यान रखिएगा, यह परंपरागत प्रक्रिया है जिसका मूल मंत्र है गलती करो और सीखो। ऐसे प्रशिक्षण में व्यक्तिगत संपर्क द्वारा भी प्राप्त, ऐसे प्रशिक्षण व्यक्तिगत संपर्क द्वारा भी प्राप्त होता है, लेकिन इसके लिए वरिष्ठ अधिकारी का योग्य होना, अनुभवी होना तथा नवनियुक्त अधिकारी में उसकी रुचि होना अत्यंत आवश्यक होता है। तो अनौपचारिक प्रशिक्षण एक ऐसा प्रशिक्षण है जो कि किसी व्यक्ति को कार्य के साथ साथ दिया जाता है। जैसे कोई व्यक्ति अगर किसी विभाग में कार्य कर रहा है तो उस जो पहले से व्यक्ति कार्य कर रहा है उसके साथ नए व्यक्ति को संबद्ध कर दिया जाए और वह व्यक्ति उस कार्य को अपने हेड से क्या है स्वतः सीखता जाए, तो इसे अनौपचारिक प्रशिक्षण कहते हैं। जबकि अनौपचारिक प्रशिक्षण एक व्यवस्थित एवं निर्धारित रूप में कर्मचारियों को प्रदान किया जाने वाला प्रशिक्षण है। इस प्रकार के प्रशिक्षण हेतु योग्यता निर्धारण, नियम निर्माण, पाठ्यक्रम निर्माण, प्रशिक्षित अध्यापक, निश्चित अवधि इत्यादि निर्धारित होते हैं। अर्थात इसमें योग्यता निर्धारित होती है कि कौन व्यक्ति ऐसे ऐसे कर्मचारियों को प्रशिक्षण देगा और कौन-कौन ऐसे व्यक्ति या कर्मचारी ऐसे प्रशिक्षण को लेंगे। इसके कुछ नियम भी होते हैं कि किस रूप में यह प्रशिक्षण चलेगा। पाठ्यक्रम होता है कि कौन सा पाठ्य कौन सा प्रशिक्षण किस अवस्था में लिया जाएगा और इसके लिए प्रशिक्षित अध्यापक भी होते हैं और एक निश्चित अवधि के भीतर इस प्रशिक्षण को समाप्त किया जाता है। इस प्रशिक्षण का उद्देश्य कर्मचारियों को प्रशासनिक गतिविधियों से अति अधिकाधिक परिचित करवाना होता है। यानी कि किसी संगठन में जब व्यक्तियों को अलग से अप, किसी कार्यों को सम, सफल बनाने हेतु या किसी उद्देश्यों को पूर्ण करने हेतु कोई विशेष प्रशिक्षण दिया जाता है तो वह वो औपचारिक प्रशिक्षण होता है। तो इस प्रशिक्षण को हम औपचारिक प्रशिक्षण कह सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर सेवा में प्रवेश के आधार पर देखा जाए तो भी दो प्रकार के प्रशिक्षण होते हैं। एक होता है सेवा पूर्व प्रशिक्षण और दूसरा होता है सेवा के पश्चात दिया जाने वाला प्रशिक्षण, यानी कि सेवा अवधि में दिया जाने वाला प्रशिक्षण। सेवा में कर, प्रवेश करने से पूर्व प्रत्याशी या उम्मीदवार द्वारा विश्वविद्यालय, प्रशिक्षण प्रशिक्षण संस्था या पुस्तकालय आदि स्थानों पर प्राप्त प्रशिक्षण इस श्रेणी में आता है। यानी कि जो आप शिक्षा लेते हैं वह भी एक प्रकार का प्रशिक्षण ही है। ऐसा प्रशिक्षण तकनीकी तथा विशेषज्ञ प्रकृति के पदों हेतु अनिवार्य योग्यता माना जाता है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई भर्ती निकलती है तो उसमें आपसे कुछ विशेष योग्यताएँ मानी जाती है, जैसे आप ग्रेजुएट होने चाहिए, आपका बीटेक होना चाहिए, किसी भी रूप में हो सकता है, आप इलेक्ट्रिकल में बीटेक होने चाहिए, आप इलेक्ट्रॉनिक्स में होने चाहिए, कि विशेष प्रकार की योग्यताएँ मांगा जाता है, तो वह सेवा पूर्व प्रशिक्षण होता है जो कि आपने अध्ययन के दौरान किया होता है। इसके अंतर्गत एक होता है आगमन प्रशिक्षण। यह प्रशिक्षण नया पद संभालने वाले कार्मिक को दिया जाता है जो एक दो सप्ताह का होता है। यह प्रशिक्षण विशेष कार्य पर केंद्रित होता है तथा कार्य की आधारभूत बातों व विषय वस्तु से संबंधित होता है। दूसरा होता है उन्मुखीकरण प्रशिक्षण। इस प्रशिक्षण में नवनियुक्त कर्मचारी को कार्य संबंधी मूलभूत अवधारणाओं, कार्य दायित्व तथा नवीन पर्यावरण से परिचित करवाकर उसे संगठनात्मक लक्ष्यों की ओर उन्मुख किया जाता है। इसकी अवधि एक सप्ताह से दो माह तक की होती है। इसके अतिरिक्त इसके अंतर्गत पुनश्चर्या प्रशिक्षण भी होता है। पुनश्चर्या प्रशिक्षण का उद्देश्य सेवारत कार्मिकों को नवीन तकनीक, ज्ञान आदि से परिचित करवाना हो तथा कार्य पर उत्साह को बनाए रखना होता है। यानी कि किसी कार्य को करते करते व्यक्ति बोर हो सकता है तो उसे प्रशिक्षण दिया जाता है ताकि वह अपने कार्य को और कुशल तरीके से किया जा करे। ऐसे प्रशिक्षण के बाद कर्मचारी परिवर्तित परिस्थितियों से सामंजस्य करने में सक्षम हो जाता है। चौथा है चक्रीय प्रशिक्षण। इसके अंतर्गत प्रशिक्षु अधिकारी को संगठन के विभिन्न विभागों में बार-बार विभिन्न विभिन्न कार्य दिए जाते हैं।
इससे वह विभिन्न विभागों के कार्यों से अवगत हो जाता है। समय के साथ साथ उसे अधिक चुनौतीपूर्ण दायित्व सौंपे जाते हैं। जो ये चक्रीय प्रशिक्षण है, यानी कि एक ही विभाग में अगर अलग अलग प्रकार के कार्य हैं तो व्यक्ति को अलग अलग कार्य दिए जाते हैं ताकि वह समस्त कार्यों से क्या है, समस्त कार्यों से रूबरू हो जाए और उसे समस्त कार्यों को करने की जो उसके अंदर क्षमता है वो विकसित हो। तो इसे चक्रीय प्रशिक्षण कहा जाता है। इसके अंतर्गत जैसे जैसे समय बीतता जाता है तो व्यक्ति को और अधिक चुनौतीपूर्ण कार्य दिए जाते हैं, यानी कि पहले सरल कार्य दिए जाते हैं और धीरे धीरे कठिन कार्य दिए जाते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें एक उन्नत प्रशिक्षण होता है। यह प्रशिक्षण मुख्य रूप से संबंधित व्यवसाय, विभाग, कार्य या पद का गहन तथा उच्च स्तरीय प्रशिक्षण होता है। यह कुछ चयनित कार्मिकों को अधिक कार्यकुशल बनाने हेतु दिया जाता है। इसका संबंध नए अनुसंधानों, नई पद्धतियों एवं नव प्रवृत्तियों तथा आधुनिक तकनीकों से होता है। यानी कि किसी विभाग में जो न्यू टेक्नोलॉजी प्रवेश कर रही है, उस न्यू टेक्नोलॉजी या नई तकनीक का ज्ञान जब कर्मचारियों को, जो उसमें उन्नत किस्म के कर्मचारी होते हैं, जो अधिक क्रियाशील होते हैं, उन्हीं को यह प्रशिक्षण दिया जाता है। तीसरा, अवधि के आधार पर भी हम प्रशिक्षण को बांट सकते हैं। इसमें अल्पकालीन प्रशिक्षण और दीर्घकालीन प्रशिक्षण दो प्रकार के प्रशिक्षण होते हैं। अल्पकालीन प्रशिक्षण का अर्थ है, इस प्रशिक्षण में कुछ दिनों से लेकर कुछ सप्ताह में यह प्रशिक्षण समाप्त हो जाने वाला प्रशिक्षण होता है। इसे हम अल्पकालीन प्रशिक्षण कहते हैं, यानी कि कुछ समय में ही जो प्रशिक्षण समाप्त हो जाए उसे अल्पकालीन प्रशिक्षण कहा जाता है। अधिकांश सेवाकालीन प्रशिक्षण ऐसे ही होते हैं। सेवा काल में छोटे छोटे अल्पकालीन प्रशिक्षण कर्मचारियों को देते दिए जाते हैं। इसके अलावा दीर्घकालीन प्रशिक्षण, ये प्रशिक्षण छः माह की अवधि से लेकर कुछ वर्षों के तक हो सकते हैं और इनमें अधिकांशतः तकनीकी प्रशिक्षण आते हैं, यानी कि किसी विशेष तकनीकी योग्यता को अगर कर्मचारी को सिखाना है तो उसके लिए दीर्घकालीन प्रशिक्षण उस कर्मचारी को दिया जाता है। इसके अलावा प्रशिक्षणार्थियों की संख्या के आधार पर भी प्रशिक्षण को बांटा जा सकता है। इसमें व्यक्तिगत प्रशिक्षण और सामूहिक प्रशिक्षण दो प्रकार के प्रशिक्षण होते हैं। अगर किसी एकल व्यक्ति को प्रशिक्षण दिया जा रहा है तो उसे व्यक्तिगत प्रशिक्षण कहा जाता है और सामूहिक रूप से जैसे सेमिनार होते हैं, इसके अलावा कॉन्फ्रेंस होती है, तो वहाँ बहुत सारे लोगों को एक साथ प्रशिक्षण दिया जाता है तो उसे सामूहिक प्रशिक्षण कहा जाता है। इसमें 10 से लेकर हजारों की संख्या में प्रशिक्षणार्थी क्या है, एक साथ प्रशिक्षण लेते हैं। इसके अलावा प्रकृति के आधार पर भी प्रशिक्षण को बांटा जा सकता है, जैसे शारीरिक प्रशिक्षण, मानसिक प्रशिक्षण और व्यावसायिक प्रशिक्षण। शारीरिक प्रशिक्षण एक ऐसा प्रशिक्षण होता है जिसमें शारीरिक क्रियाओं एवं व्यायाम को अधिक महत्व दिया जाता है। यानी कि किसी व्यक्ति के, जैसे आपने सेना में, अर्धसैनिक बलों में देखा होगा, तो यह सैनिक प्रशिक्षण वहाँ दिया जाता है। मानसिक प्रशिक्षण, जैसे आपने सीबीआई, क्राइम ब्रांच ऐसे विभाग जहाँ की बुद्धि विवेक की आवश्यकता होती है, वहाँ ऐसे मानसिक प्रशिक्षण दिए जाते हैं जिससे कि व्यक्ति की बुद्धि एवं कल्पना शक्ति को और अधिक विकसित किया जा सके। व्यावसायिक प्रशिक्षण ऐसे प्रशिक्षण होते हैं, इनमें किसी विशेष व्यवसाय के बारे में व्यक्ति को प्रशिक्षित किया जाता है। इसमें तकनीकी कार्यों एवं प्रशासनिक कार्यों के प्रशिक्षण को शामिल किया जा सकता है। यानी कि किसी विशेष व्यवसाय को करने के लिए व्यक्ति को प्रशिक्षित करना वह व्यावसायिक प्रशिक्षण कहलाता है। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य प्रकार के प्रशिक्षण होते हैं, जैसे विभागीय प्रशिक्षण एवं केंद्रीय प्रशिक्षण। विभाग द्वारा अपने कार्मिकों हेतु आयोजित प्रशिक्षण विभागीय प्रशिक्षण कहलाता है, जबकि केंद्रीय प्रशिक्षण में विभिन्न विभागों के कार्मिकों को सामूहिक प्रशिक्षण दिया जाता है। यानी कि विभागीय प्रशिक्षण वह होगा जिसमें किसी एक ही विभाग के प्रशिक्षु सम्मिलित होंगे, जबकि केंद्रीय प्रशिक्षण वह होगा जिसमें बहुत सारे विभागों के व्यक्तियों को एक ही चीज़ सिखानी है, तो बहुत सारे विभागों के कर्मचारियों को एक साथ जब प्रशिक्षण दिया जाता है तो उसे केंद्रीय प्रशिक्षण कहते हैं। इसके अतिरिक्त कौशल एवं आधारभूत प्रशिक्षण, कार्मिकों को कार्य तकनीकों, सिद्धांतों, नियमों से अवगत कराने हेतु कौशल प्रशिक्षण दिया जाता है, जबकि कार्मिकों के दृष्टिकोण को व्यापक बनाने हेतु कार्य के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक इत्यादि विविध पक्षों की जानकारी देना आधारभूत प्रशिक्षण के अंतर्गत आता है। यानी कि अगर किसी विशेष कौशल का प्रशिक्षण दिया जा रहा है तो उसे कौशल प्रशिक्षण कहेंगे, और किसी विभागों की सामान्य जानकारी के संबंध में अगर प्रशिक्षण दिया जा रहा है तो उसे आधारभूत प्रशिक्षण कहा जाएगा। और तीसरा है पर्यवेक्षकों के लिए प्रशिक्षण। जो व्यक्ति प्रशिक्षु को प्रशिक्षण देते हैं उनके लिए भी प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। जब ऐसे व्यक्तियों को जो कि जिन्होंने कि प्रशिक्षण देना है उनको जब प्रशिक्षण दिया जाए तो ऐसे को पर्यवेक्षकों के लिए प्रशिक्षण कहा जाता है। संगठन में पर्यवेक्षक का स्थान एक शिक्षक का होता है, अतः पर्यवेक्षक को अपने पर्यवेक्षण कार्य में कुशलता प्रदान करने हेतु मानव संसाधनों, शिक्षण तकनीकों, सामान्य प्रबंध इत्यादि का प्रशिक्षण दिया जाता है। तो मेरा विश्वास है कि आपको परीक्षण के अंतर्गत परीक्षण की जो प्रकार हैं वो आपके समझ में आए होंगे और मैं अपने इस उद्देश्य में अगर सफल हुआ हूँ तो आप कमेंट के माध्यम से इसकी जानकारी अवश्य दें और कोई बात आपके समझ में ना आई हो तो उसे भी कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।